हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से। और आज हम इस वीडियो सीरीज के मॉड्यूल में फिर से बात करने जा रहे हैं टर्म्स एंड डेफिनेशंस के लिए ISO 22000 2018 में। तो देखिए, अभी तक इस सीरीज में टोटल तीन वीडियो आ चुकी हैं और ये चौथा वीडियो है इस टॉपिक के ऊपर। आप लोगों को लग रहा होगा काफ़ी लंबा ये वीडियो हो रहा है, टर्म्स एंड डेफिनेशन चल रही हैं, कितने पार्ट में होगा। तो देखिए, हम बारी बारी से समझेंगे और सबको मजबूती से मजबूत करके चलेंगे। तो हालाँकि चार या पाँच बेसिक टॉपिक हैं जिनके ऊपर डिस्कशन होना चाहिए, लेकिन जब तक टर्म्स एंड डेफिनेशन नहीं समझेंगे तब तक ये वीडियो, ये पूरी सीरीज का पर्पस सॉल्व नहीं हो पाएगा। तो आइए एक बार फिर से स्टार्ट करते हैं। आज के टॉपिक में लेंगे फ्लो डायग्राम। सबसे पहले देखिए, फ्लो डायग्राम अपने नाम से ही जाना जा रहा है कि फ्लो डायग्राम मतलब कि क्या, एक चीज जो कि फ्लो में है और डायग्राम की फॉर्म में कन्वर्ट हो रही है। फ्लो में है और डायग्राम की फॉर्म में कन्वर्ट हो रही है, मतलब कि आप इजीली अंडरस्टैंड जिस चीज को कर सको, एक बार में देखने के बाद आपको समझ में आ जाए कि हम क्या देख रहे हैं और इसका पर्पस क्या है। क्योंकि फूड इंडस्ट्री की बात हो रही है तो एक छोटा सा एग्जांपल लेंगे बिस्किट इंडस्ट्री का। जनरली प्रीमिक्सिंग एक सेक्शन होता है जहां पे कि इंग्रेडिएंट का एडिशन, कुछ भी चीज आप मिक्सअप करते हो, शुगर सॉल्यूशन, मिल्क सॉल्यूशन, कुछ भी आप ऐड करते हो, ये प्रीमिक्सिंग का पार्ट लिया। उसके बाद मिक्सिंग में गए तो मिक्सिंग में मिक्सर्स का फंक्शन हुआ, कुछ मिक्सिंग टाइम दिया, मतलब कि आपने बैच को बना के घुमाया, वाटर क्रीमिंग, ये सारी प्रोसेस आपने की। उसके बाद अगले फॉर्म में आपने बिस्किट को फॉर्मिंग सेक्शन में भेजा जहां पे लैमिनेटर, गेज रोल्स एटसेट्रा होता है और ये फॉर्मिंग हो जाती है। उसके बाद आप बेकिंग में आए, बेकिंग में आने के बाद में ओवन का फंक्शन स्टार्ट हो गया, baking temperature, baking time, burner का फंक्शन, ये सब मिला के बिस्किट अब बेक हो गया। उसके बाद बिस्किट को ठंडा करना आवश्यक, तो कूलिंग करने के लिए कूलिंग टाइम दिया, कूलिंग कन्वेयर पर उसको कुछ टाइम रखा, उसके बाद वो कूल हो गया और फाइनली उसको पैक कर दिया। तो केवल आपने देखा होगा वन, टू, थ्री, फोर, फाइव और सिक्स स्टेप में आपको ये समझ में आ गया कि फ्लो डायग्राम है, किस चीज़ का है और फाइनली हमको इनपुट डालने के बाद क्या आउटपुट मिला। अगर आपने कोई भी प्रोसेस में इनपुट दिया और वहां आपको आउटपुट मिल गया, आपको समझ में आ गया। लेकिन फ्लो डायग्राम क्या होता है, एक स्टेप में, एक नज़र, एक साइट में आपको बता देता है कि किस सब्जेक्ट के ऊपर बात हो रही है और हम क्या देखना चाह रहे हैं। मेन डेफिनेशन में अगर बात करें तो schematic and systematic presentation of the sequence and interaction of steps in the process. किसी भी सिस्टमेटिक प्रेजेंटेशन को अगर आप एक के बाद एक सीक्वेंस में रखें और एक दूसरे प्रोसेस को इंटरेक्ट करा के देखें तो ये सारे स्टेप मिला के एक प्रोसेस बना देते हैं और इसी प्रोसेस को अगर आगे आप कैरी ऑन करें तो ये फ्लो डायग्राम बन जाता है। ISO 22000 ने इसको स्पेसिफिक क्यों बनाया, 3.17 क्लॉज में इसका क्यों नाम दिया, ये इसलिए जरूरी था कि बिना फ्लो डायग्राम के किसी भी स्टेप पे आप जाके हजार्ड का असेसमेंट नहीं कर सकते, हजार्ड को ढंग से देख नहीं सकते। अगर हजार्ड को, हजार्ड को आप ढंग से देख नहीं पाएंगे तो उसका रिस्क असेसमेंट प्रॉपर नहीं होगा, और रिस्क असेसमेंट अगर प्रॉपर नहीं होगा तो इसका मतलब है कि उसका मैनेजमेंट प्रॉपर नहीं हुआ, और अगर मैनेजमेंट भी प्रॉपर नहीं हुआ तो फाइनली आपने हजार्ड को कंट्रोल नहीं किया। तो ये फ्लो डायग्राम जानना हर किसी के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है। अब बात करते हैं दोस्तों फूड के बारे में। 3.18 क्लॉज में इसका नाम फूड, जनरली फूड तो हम सभी लोग खाते हैं, फूड के बिना जीवन यापन नहीं हो सकता। लेकिन आईएसओ इसके बारे में क्या बोलता है, आईएसओ क्या कहता है, फूड जनरली इंटेंडेड पर्पस को जो सॉल्व करे, जिसको कि हम जनरली कंजम्पशन के लिए कहते हैं कि कंज्यूम कर लेना, खा लेना, उसको खत्म कर देना खा के। लेकिन यहाँ पे बड़ी समझने वाली बात है कि इन्होंने बड़ा स्पेसिफिक बना दिया इसको। बोल रहे हैं कि सब्सटेंस कोई भी इंग्रेडिएंट हो, प्रोसेस्ड हो, प्रोसेस किया गया हो, आधा प्रोसेस किया हो या नहीं भी प्रोसेस किया हुआ हो या कच्चा हो, बस केवल उसको खाने के लिए बनाया हो। अगर आप किसी भी चीज को लें कि जनरली कच्चा हो, पक्का हो, कम पका हुआ हो, पूरा पका हुआ हो या बिल्कुल रॉ फॉर्म में हो, लेकिन वो खाने के लिए हो, केवल और केवल अगर खाने के लिए है तो वो फूड है। ये किसने बोला? ये आईएसओ ने बोला। अब उसमें एक चीज और जोड़ दी, क्या आप उसको पी रहे हो, आप उसको च्युइंगम की तरह चबा रहे हो, या आप उसको किसी भी तरीके से कोई और सामान बनाने में, कोई दूसरी चीज बनाने में, आप मैन्युफैक्चर करने में उसका इस्तेमाल कर रहे हो, वो भी फूड है। लेकिन क्या ऐड नहीं है इसमें? कॉस्मेटिक और टोबैको या अदर सब्सटेंस जो कि इंग्रेडिएंट फॉर्म में है या जो कि ड्रग बनाने में यूज, मेडिसिन बनाने में यूज होते हैं, वो फूड नहीं कहलाएंगे।
तो इनके अलावा जो बाकी सब कुछ बचा वो सब फूड है। आपके सामने छोटे-छोटे से फोटोज हैं, ये आप देख लीजिए, ये देख लीजिए, ये, ये जनरली आप जनरली सब जानते ही हैं कि फूड क्या होता है। ये तो आईएसओ के हिसाब से हम डेफिनेशन को थोड़ा समझना चाह रहे थे। नेक्स्ट अगर बात करें, ये बहुत खतरनाक पॉइंट है, एनिमल फूड। देखिए ये क्या होता है, फूड के बारे में आप जान गए फूड क्या है। अब एक ह्यूमन बीइंग अगर किसी भी चीज को, किसी भी इंग्रेडिएंट को खाता है तो उसको फूड बोलते हैं। अगर एनिमल खाएगा तो क्या बोलेंगे, तब भी तो वो फूड कहलाएगा। लेकिन एक बात यहां पे अलग सी ऐड कर दी, क्या कहा है, सिंगल और multiple product whether processed, process किया गए हों या सेमी प्रोसेस्ड हों या रॉ हों, लेकिन उनको केवल और केवल to be fed, to fed to non fruit food producing animals, मतलब केवल वो किसके लिए हो जो कि नॉन फूड प्रोड्यूसिंग एनिमल हैं, उनके लिए जो प्रोडक्ट बनेगा होगा वो एनिमल फूड कहलाएगा। बात समझ रहे हैं आप? मतलब नॉन फूड प्रोड्यूसिंग एनिमल मतलब, मतलब कि कुत्ते बिल्ली ये फूड थोड़ी प्रोड्यूस करते हैं, और फूड प्रोड्यूसिंग एनिमल गाय भैंस बकरी भेड़, ये सब जो है ये फूड प्रोड्यूसिंग एनिमल्स हैं। ये अलग बात है कि उनका कौन सा प्रोडक्ट, मिल्क या उसके अलावा प्रोडक्ट आप यूज करते हैं, लेकिन इसको बेसिक समझना जरूरी है कि एनिमल फूड किसको कहा जाएगा। एनिमल फूड उनके लिए कहा जाएगा जैसे कि जो पेट्स होते हैं, जो पेट होते हैं उनका जो फूड होता है वो एनिमल फूड की कैटेगरी में आता है। अब एक लाइन में एक चीज को इसको और देखिए, food is intended for consumption by human and animals, मतलब ह्यूमंस भी और एनिमल्स भी, दोनों लोग जिसको कंज्यूम करें। And includes feed, includes feed. देखिए ये बात भी इन्होंने एनिमल फूड वाली भी बात इनको बोल दी कि अगर एनिमल फूड बनाने में जो इंग्रेडिएंट इस्तेमाल होते हैं फाइनली वो भी कहीं ना कहीं जाके फूड ही कहलाएंगे। तो इस मेथोडोलॉजी को समझना और जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। 3.23 में इंटरेस्टेड पार्टी के लिए क्लॉज बना के रखा है। हालांकि इंटरेस्टेड पार्टी एक बड़ा टॉपिक है, इंटरेस्टेड पार्टी के ऊपर काफ़ी अच्छी चर्चा होती है ISO 22000 में, लोग काफ़ी बड़ा-बड़ा इसमें डिस्कशन करते हैं। हमने भी अपनी वीडियो में ये चर्चा की है, लगातार की है। तो देखिए दो टर्मिनोलॉजी है। नॉर्मली जो आईएसओ के हिसाब से ये जो वर्ड है ये प्रेफर्ड है, मतलब आप इसको समझें, क्यों समझें? इंटरेस्टेड पार्टी के नाम से अगर आप चीजों को समझने की कोशिश करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि वो कुछ भी हो सकता है, स्टेक होल्डर भी हो सकता है, वेंडर भी हो सकता है, हमारा बिजनेस पार्टनर भी हो सकता है। लेकिन आईएसओ का क्या ऐसा रीजन रहा कि इंटरेस्टेड पार्टी की टर्मिनोलॉजी की आप समझो, क्योंकि आप पहले एक बार देख लीजिए, जनरली क्लॉज में स्टेक होल्डर वर्ड को भी लिखा गया है। स्टेक होल्डर वर्ड थोड़ा सा बिजनेस वर्ड लगने लगता है, थोड़ा ये बिजनेस के माइंड को दिखाता है स्टेक होल्डर। लेकिन जब कभी भी बात आप FOOD SAFETY की करेंगे, जहाँ कहीं भी आप FOOD SAFETY के कंसर्न की बात करेंगे, वहाँ पे आपको ये सारे मॉड्यूल भूलने के बाद क्या दिखाना पड़ता है, आपने अपने फूड को कंज्यूम करने के लिए, कंज्यूम कराने के लिए किस प्रकार से उसको इंटेंडेड पर्पस के हिसाब से बनाया। और जब इंटेंडेड पर्पस की अब बात आप करेंगे तो आप उन सबको क्या करेंगे, एक तरह से इंटरेस्टेड पार्टी ही समझेंगे, क्योंकि उन तक आप अपनी पॉलिसी को इजीली कम्युनिकेट करते हो, अपने FOOD SAFETY प्लान को आप इजीली उनको बताते हो, और ये भी सिस्टम मेंटेन करते हो कि आपके किसी भी पॉलिसी, किसी भी ऑब्जेक्टिव को वो अच्छी तरह समझ पाएँगे। तो आईएसओ ने, आईएसओ ने साफ-साफ बोला है कि भाई ये हमारी प्रेफर्ड है, मीनिंग इसको आप जानो और इसको भी आप समझ के चलो, क्योंकि ये बिजनेस टर्मिनोलॉजी के आधार पर बोला गया है। अब अगर इसको हम अगर देखें और अच्छी तरह समझने की कोशिश करें तो ये क्या पर्पज बोलता है, पर्सन और ऑर्गेनाइजेशन that can affect. देखिए दोनों चीजें अलग-अलग हैं, पर्सन और organisation that can affect, be affected by और perceive itself to be affected by a decision और एक्टिविटी। मतलब जिस किसी भी व्यक्ति के द्वारा, किसी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा आपके ऊपर प्रभाव पड़ता हो, आपके ऑर्गेनाइजेशन में प्रभाव पड़ता हो, या उसके द्वारा किसी को प्रभाव डाल दिया जाता हो, वो एक्टिविटी, वो व्यक्ति, वो सब इंटरेस्टेड पार्टी होते हैं। जैसे कि अगर हम कस्टमर की कभी बात करते हैं कि कस्टमर कौन होता है, तो जनरली समझा जाता है कि एक प्रोडक्ट से एक प्रोडक्ट की सीरीज में आगे आने वाले जितने भी मेंबर्स होते हैं वो एक दूसरे के लिए कस्टमर होते हैं। सपोज कीजिए एक फैक्ट्री ने कोई प्रोडक्ट बनाया 3 नंबर पे, अब उस फैक्ट्री से जिसने खरीदा 2 नंबर पे वो उसका कस्टमर हो गया। अब उस पर्टिकुलर बंदे से जिसने भी खरीदा वो 1 नंबर पे आ गया, तो वो भी कस्टमर हुआ। तो ये सारे कस्टमर्स क्या हैं? ये सारे कस्टमर बेसिकली स्टेक होल्डर हैं, और जब स्टेक होल्डर हैं तो ये सब इंटरेस्टेड पार्टी हैं।
हो सकता है कोई बड़ा ऑर्गेनाइजेशन खरीद रहा हो पहले, मान लीजिए एक प्रोडक्ट खरीदने के बाद डिपो में जाएगा, बड़े डिपो में, उसके बाद एक छोटे डिपो में चला जाएगा, उसके बाद रिटेल की शॉप पे जाएगा, छोटी दुकानों में जाएगा, गांव की दुकानों में जाएगा, देहात की दुकानों में जाएगा, और तब जाके कहीं वो कंज्यूमर के हाथ में जाएगा। तो ये सब कौन है? ये सब वही हैं जिनसे कि हमारे प्रोडक्ट को असर पड़ता है। ये सब वही हैं जिनका हमारे ऑर्गेनाइजेशन को चलाने में बहुत बड़ा रोल है। ये सब वही हैं जिनकी वजह से ये प्रोडक्ट बन रहा है। ये सब इंटरेस्टेड पार्टी। पीआरपी, देखिए पीआरपी क्या है? पीआरपी मतलब हर किसी के लिए वो कम से कम जरूरी चीज, मतलब इतना तो कम से कम आवश्यक है, कम से कम आवश्यक। अब अगर एक इंसान की बात करें तो इंसान के लिए जीवन यापन करने के लिए क्या है? जनरली रोटी, कपड़ा और मकान। रोटी, कपड़ा, मकान, ये बोला जाता है। अब जब ये सब चीज़ें, पानी भी ज़रूरी है, खाली रोटी नहीं, पानी भी ज़रूरी है। तो बेसिकली जब ये बोला जाता है, ये शब्द बोला जाता है प्री रिक्विजिट प्रोग्राम, तो ऑर्गेनाइजेशन जब कोई आप फूड सेक्टर में बात करेंगे या फूड सेक्टर चलाएंगे तो उसके लिए भी कुछ बेसिक कंडीशन होती होंगी। जो बेसिक कंडीशन होती है वही पीआरपी है। अब देखिए इस पीआरपी के चक्कर में बहुत बड़ा आगे खेल चल रहा है। अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन अपने यहाँ पे कुछ बेसिक कंडीशंस को इम्प्लीमेंट करने के लिए कुछ नए नए क्लॉज के आधार पर काम कर रहे हैं, लेकिन एफएसएसएआई ने तो भैया अपना काम क्लियर एकदम बोल दिया है। उसने बोल दिया है कि भाई हमने ना अपना शेड्यूल फोर बनाया है और शेड्यूल फोर के आधार पे हमने उसको ऑपरेशनलाइज कर दिया है, ठीक है जी। और ऑपरेशनलाइज करने के बाद अब हम एक चेकलिस्ट बना रहे हैं। अब उस चेकलिस्ट में 40 पॉइंट है, उन 40 पॉइंटों को आप चेक करा लो। तो अगर आपने चेक करा लिया और आपके सब में पूरे पूरे नंबर आ गए, हम मान लेंगे आपने पूरा कर लिया, हम मान लेंगे जी आपने पीआरपी मेंटेन कर लिया। नहीं तो आप कुछ भी वॉलेंट्री रिक्वायरमेंट की फुलफिलमेंट करते रहो, हमें उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो इसलिए इस डेफिनेशन को इसलिए और ज्यादा जानना अच्छी तरह से जरूरी है, क्योंकि आपके आधार पे नहीं है जी हमने मान लिया कि ये बेसिक कंडीशन होनी चाहिए, हमने मेंटेन कर लिया और हो गया, नहीं। तो साफ साफ बोला है basic condition and activities that are necessary within the organisation. भाई वो आवश्यक है आपके ऑर्गेनाइजेशन में, बहुत ज्यादा आवश्यक है। And throughout the food chain to maintain food safety, सीधा नाम ले लिया है फूड चेन का। फूड चेन में इस तरह की चीज जो आपके यहां एप्लीकेबल है वो आपके यहां होनी आवश्यक है। और वो पूरी लिस्ट, वो पूरी कैटेगरी हमने आपको बताया कि कहां कहां इन लोगों ने दिया हुआ है। और काफी अच्छा नोट डाला है, बोला है PRP need depend on the segment of the food chain. अगर पीआरपी की कोई भी डिपेंडेंसी किसी भी सेगमेंट की फूड चेन में आ रही है तो ऑर्गेनाइजेशन को उसको ऑपरेशनल फॉर्म में लाना ही पड़ेगा।
जैसे कि अब यहाँ पे मैंने कुछ एग्जाम्पल दी है, जैसे गुड एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस, अगर एग्रीकल्चर सेक्शन की अगर बात करें तो GAP, good veterinary practice, good manufacturing practice, good hygiene practice. इस हाइजीन प्रैक्टिस को गुड हाउसकीपिंग प्रैक्टिस भी आप बोल सकते हो, good production practice, good dispatch practice, good trading practice. इस तरह से बहुत सारे आप फॉर्म लगा के, फुल फॉर्म लगा के आगे इसको बढ़ा सकते हैं, जिस टाइप की हो, जिसमें जी जी लग रहा है मतलब सब गुड प्रैक्टिसेस हैं। तो ये मान के चलिए कि नॉर्मली जितनी भी बेस्ट प्रैक्टिस है उससे पहले वो कभी ना कभी गुड प्रैक्टिस रही है, और जब वो गुड प्रैक्टिस रही है उसके बाद उन्होंने थोड़ा सा इंप्रूव किया अपने आप को बेटर कराने के लिए, और तब जाके वो फाइनली बेस्ट फॉर्म में आई। देखिए, जब कोई भी चीज़ बेस्ट फॉर्म में आती है मतलब वो सर्टिफिकेशन की फॉर्म में आती है, और जब कोई चीज़ गुड फॉर्म में है मतलब इतना तो कम से कम होगा, इतना तो कम से कम चलना चाहिए। तो ये जो बेसिक नाम से ही लग रहा है PRP, prerequisite programme, good manufacturing practice, मतलब अच्छी तरह से कोई भी प्रोडक्शन आप बनाओ उसका अभ्यास करो। तो गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिस मतलब कि बेस्ट मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस नहीं, गुड स्टोरेज प्रैक्टिस मतलब बेस्ट या एक्सीलेंट स्टोरेज प्रैक्टिस नहीं। तो मतलब सीधी सीधी बात है कि जी एग्जाम्पल भी दिया हुआ है, सारी बातें आपको बताई भी गई हैं, कम से कम रिक्वायरमेंट, कम से कम जरूरी, कम से कम सारी चीजें जिनके आधार पर आप अपने काम को आगे कैरी ऑन कर पाओ, चला पाओ। तो ये तो राजी पीआरपी के बाद।